Good morning friends and welcome to today's session, the literary forms and movement. Dear friends, आज हम सभी पढ़ने वाले हैं रिनेंसा एज को, अर्थात रिनेंसा पीरियड को। तो आइए स्टार्ट करते हैं Renaissance. Renaissance, it was started in Florence in Italy in fourteenth century. अर्थात रिनेंसा की शुरुआत चौदहवीं शताब्दी में इटली के फ्लोरेंस शहर से हो जाती है। यह समय है तेरह सौ के आसपास का time. Renaissance is a French word. Renaissance यह एक फ्रेंच वर्ड है which means rebirth, revival or reawakening, जिसका मतलब होता है रिबर्थ पुनर्जन्म, revival, reawakening. It is a cultural movement. अर्थात what is a Renaissance, Renaissance क्या है? Renaissance, it is a cultural movement, यह एक कल्चरल मूवमेंट है। This word was coined by the French historian writer Jules Michelet in his book Histoire de France in 1855। अर्थात ये जो रिनेंसा वर्ड है इसको फ्रांस के एक हिस्टोरियन राइटर्स जूल्स माइकलेट ने अपनी बुक हिस्टोरिए डी फ्रांस 1855 में क्वाइंड किया था, अर्थात खोज की थी। और बात की जाए रिनेंसा वर्ड, तो रिनेंसा एक फ्रेंच वर्ड है, जबकि Renaissance is derived from the Latin word renascere, जबकि रिनेंसा वर्ड लैटिन के रिनेंसेयर शब्द से लिया गया है, which means जिसका तात्पर्य है the act of the act of being reborn, जिसका मतलब है कि पुनर्जन्म। रिनेंसा का मतलब रिबर्थ, रिवाइवल, रीअवेकनिंग होता है। तो रिनेंसा यह हिस्ट्री के क्षेत्र में कहीं न कहीं रिवर्थ होता है और पोएट्री में, प्रोज में, आर्ट में और साइंटिफिक इन्वेंशन भी होते हैं। Renaissance की शुरुआत इटली के फ्लोरेंस शहर से होती है। तो इसका मेन फैक्ट क्या था, इसका मेन रीज़न क्या था, तो इसको लेकर के एक इवेंट्स है जो चौदह सौ तिरपन में द फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनो। इस तरह से हम लोगों ने Renaissance को समझा। अब आइए देखते हैं कि Renaissance किन किन फील्ड में देखने को मिल रहा है। जैसा कि Renaissance पोएट्री के फील्ड में भी देखने को मिलेगा, हिस्ट्री के भी फील्ड में, साइंस के फील्ड में, आर्ट्स को लेकर के अर्थात आर्ट के फील्ड में। यानी कि Renaissance जो है, जो इस समय का दौर है, हर वह चीज़ जिसमें नया कुछ खोजा जाए, कुछ चेंज किया जाए या परिवर्तन किया जाए, तो हम कह सकते हैं कि उसमें Renaissance का असर दिख रहा है। तो इस तरह से हम लोग Renaissance को कंप्लीट करने के लिए इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इंग्लैंड में Renaissance के इफेक्ट को देखेंगे, यानी the effect of Renaissance in England, then the effect of Renaissance in Ireland, फिर हम लोग Renaissance को आयरलैंड में देखेंगे, then the effect of Renaissance in America, यानी अमेरिका में Renaissance का टाइम कब से कब तक माना जाता है। फिर फाइनली हम लोग आ जाएंगे the effect of Renaissance in India, अर्थात भारत में Renaissance की शुरुआत कब से कब तक मानी जाती है और भारत में Renaissance को कब लाया जाता है और किसके द्वारा लाया जाता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जो Renaissance है इसका असर सबसे पहले हम लोग इटली में देखेंगे, क्योंकि इटली के फ्लोरेंस शहर से माना जाता है। The effect of Renaissance in Italy, जो इटली में है, इटली के एक फेमस पोएट थे जिनका नाम है पेट्रार्क। पेट्रार्क के पोएट्री में Renaissance का असर दिखने लगता है। जैसा कि आपको पता है पेट्रार्क महोदय सॉनेट लिखा करते थे, तो उनके वर्क अर्थात उनकी पोएट्री में Renaissance का असर देखने को मिल रहा है।
उनका जो सबसे महत्वपूर्ण वर्क है कैनोनायर। कैनोनायर में रिनेसा का प्रभाव दिखता है। जबकि बात की जाए इटली के एक महत्वपूर्ण राइटर हैं जिनका नाम है बोकेसियो। इनका महत्वपूर्ण वर्क है स्टोरीज। ये कहानियां लिखा करते थे। इनको, इनके कहानियों में रिनेसा का असर दिखता है। इनका जो सबसे महत्वपूर्ण वर्क है द डिकैमरान। ये इनका जो है द डिकैमरान जो है इसमें रिनेसा का इफेक्ट दिखता है। और इन दोनों ऑथर्स को, यानी पेट्रार्क को और बोकेसियो को माना जाता है द फर्स्ट रिनेसा ह्यूमनिस्ट। अर्थात कहा यह जाता है कि मानवता के लेकर के या मानवता के फील्ड में जो रिनेसा का प्रभाव दिखाते हैं वो कौन है? पेट्रार्क और बोकेसियो। और बात की जाए दांते की, तो दांते का एक महत्वपूर्ण वर्क है डिवाइन कॉमेडिया या फिर डिवाइन कॉमेडी। इसमें इन्होंने टर्जा रीमा या टर्जा राइमा को क्वाइंड किया था और टर्जा राइमा को पोएट्री के फील्ड में इंट्रोड्यूस करवाया। अर्थात इनके वर्क में टर्जा राइमा जो एक नया पैटर्न कविता में देखने को मिलता है, जिसका डिस्क्राइब इन्होंने डिवाइन कॉमेडी या डिवाइन कॉमेडिया में किया था। तो इस तरह से हम लोगों ने प्रोज और पोएट्री के फील्ड में रिनेसा को देखा। तो अब आइए देखते हैं आर्ट के फील्ड में। तो आर्ट के फील्ड में तीन महत्वपूर्ण आर्टिस्ट हैं जिनका नाम है Michelangelo, Raphael and Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. जो ये माइकल हैं, इन्होंने स्टेटस ऑफ मोसेस के माध्यम से रिनेसा को दिखाने का प्रयास किया है। जबकि बात की जाए राफेल, तो राफेल का है मैडोना, ये इनका एक कह सकते हैं आर्ट है, इस माध्यम से इन्होंने रिनेसा को दिखाया है। लियोनार्डो दा विंची से आप लोग वाकिफ हैं, इनके लिए मोनालिसा है जो एक पेंटिंग है, इसके माध्यम से रिनेसा का असर इटली में देखने को मिलता है। The last supper and Mona Lisa, इसमें रिनेसा देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से हम लोगों ने इटली में रिनेसा के प्रभाव को समझा। तो इटली में रिनेसा का प्रभाव कब से कब माना जाता है? तो ये चौदहवीं शताब्दी से माना जाता है। अब आते हैं हम लोग इंग्लैंड में। तो रिनेसा का इफेक्ट इंग्लैंड में जो है चौदह से 1660 तक दिखता है, या फिर कह सकते हैं 15वीं शताब्दी से लेकर के 1660 तक रिनेसा का इफेक्ट इंग्लैंड में देखने को मिलता है। और यह टाइम 1500 से लेकर 1660 तक का time authentic book M H Abraham के अकॉर्डिंग दिया गया है। अब हम लोग कवर करेंगे कि जो रिनेसा का असर है किस किस एज में देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हेनरी सेवेंथ, हेनरी सेवेंथ 1485 में इंग्लैंड की गद्दी पर एक शासक के रूप में शासन करना प्रारंभ करते हैं, अर्थात 1485 में राजा बन करके शासन करना प्रारंभ करते हैं। तो इनके शासन काल में इंग्लैंड में रिनेसा आया और रिनेसा का असर हेनरी सेवेंथ के बाद इंग्लैंड की गद्दी पे बैठते हैं हेनरी एट्थ, फिर हेनरी एट्थ के बाद उनका पुत्र एडवर्ड, एडवर्ड के बाद क्वीन मैरी, और क्वीन मैरी के बाद एलिजाबेथन एज अर्थात क्वीन एलिजाबेथ। फिर इसके बाद जैकोबिन एज में भी दिखता है इसका असर, कैरोलिन एज, उसके बाद कॉमनवेल्थ। अर्थात कह सकते हैं कि इंग्लैंड में 1485 से लेकर 1660 तक रिनेसा का प्रभाव दिखता है, जिसमें बहुत से महत्वपूर्ण कविताएं हैं, बहुत सी महत्वपूर्ण कहानियां, ड्रामा और कह सकते हैं कि आर्ट्स और बहुत सारी नई नई चीज़ों का आविष्कार हुआ है। तो इस तरह से रिनेसा का असर 1485 से 1660 तक दिखता है। अब आते हैं, हम देखते हैं इस समय के जो महत्वपूर्ण वर्क है उन वर्क में समझने का प्रयास करते हैं कि किस प्रकार रिनेसा का प्रभाव है। तो सबसे महत्वपूर्ण उस समय के राइटर्स माने जाते हैं इरेस्मस। तो इरेस्मस के वर्क में भी रिनेसा का प्रभाव दिखता है। और टॉमस मूर का महत्वपूर्ण वर्क है यूटोपिया, और टॉमस मूर का महत्वपूर्ण वर्क है यूटोपिया। तो यूटोपिया में रिनेसा का प्रभाव दिखता है, अर्थात यूटोपियन एक ऐसा वर्क है जिसमें इमेजिनरी प्लेस को दिखाया गया है। अर्थात हम कह सकते हैं कि टॉमस मूर का जो महत्वपूर्ण वर्क यूटोपियन वर्क है उसमें रिनेसा का प्रभाव दिखता है। इसके बाद Earl of Surrey and Thomas Wyatt, जो अर्ल ऑफ सरे हैं और टॉमस वेयाट, ये इंग्लैंड से जाते हैं इटली, और इटली से सॉनेट और पोएट्री के कुछ फॉर्म को इंग्लैंड में लाते हैं और इंग्लैंड में उसको नया पैटर्न दे करके इंग्लैंड में इंट्रोड्यूस कराते हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि Renaissance का प्रभाव अर्ल ऑफ सरे के वर्क में और टॉमस वायट के वर्क में देखने को मिलता है। और इसके बाद बात की जाए विलियम कैक्सटन, तो विलियम कैक्सटन ने 1476 में एक प्रिंटिंग प्रेस इस्टेब्लिश करते हैं। उसके माध्यम से कह सकते हैं कि इंग्लैंड में Renaissance का असर हावी हो जाता है। और बात की जाए जियोग्राफिकल फील्ड में अर्थात भौगोलिक क्षेत्र में, तो भौगोलिक क्षेत्र में अट्ठानबे में इंडिया की खोज की जाती है वास्को डिगामा के द्वारा। तो इस तरह से इंग्लैंड में, अमेरिका में और आयरलैंड जैसे कंट्री में भी अब Renaissance का प्रभाव दिखने लगेगा। अब आते हैं हम लोग देखते हैं the effect of Renaissance in Ireland. Ireland में Renaissance का प्रभाव, जो आयरलैंड में Renaissance का प्रभाव है 1880 से उन्नीस सौ उनतालीस तक दिखता है। और आयरलैंड में यह Renaissance सेल्टिक रिवाइवल के नाम से जाना जाता है, अर्थात कह सकते हैं सेल्टिक रिवाइवल को आयरलैंड में आयरिश Renaissance के नाम से पुकारा जाता है और इसका टाइम 1880 से उन्नीस सौ उनतालीस तक चलता है। उन्नीस सौ उनतालीस में डब्ल्यू बीट्स की डेथ हो जाती है और इनकी डेथ के ऊपर डब्ल्यू एच अडन ने एक एलिजी भी लिखा है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। The effect of Renaissance in America, America में Renaissance का प्रभाव, तो अमेरिका में Renaissance का प्रभाव 1828 से 1865 तक दिखता है। इस समय अमेरिका में रोमांटिक पीरियड या रोमांटिक एज की शुरुआत हो गई थी। अब बात करते हैं इंग्लैंड में रोमांटिक एज, तो इंग्लैंड में रोमांटिक एज की शुरुआत 1785 या 1789 या 1798 से लेकर के 1832 तक मानी जाती है, जबकि अमेरिका में रोमांटिक एज 1828 से 1865 तक। और इस समय के को या इस टाइम को अमेरिका में Renaissance एज के नाम से जाना गया है, यानी कह सकते हैं 1828 से 1865 तक का टाइम अमेरिका में Renaissance का प्रभाव दिखता है। तो इस तरह से हम लोगों ने एट ए ग्लेंस Renaissance को समझा। अब जो महत्वपूर्ण फैक्ट्स रह गए हैं उनको हम नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएंगे। तब तक के लिए thank you.